तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको इसको चार्ज लगा के दिखा रहा हूँ। ये इसकी चार्जिंग पिन है, इसको मैंने इसके अंदर लगाया और यहाँ पे देखिए मैं बटन को ऑन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैंने बटन को ऑन करा तो यहाँ पे लाइट हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है और जैसे हम इस पिन को निकाल देते हैं तो हमारी लाइट यहाँ पे बंद हो जा रही है। तो इस तरीके से आप इसे जो तीन घंटे, चार घंटे या पूरा दिन चार्जिंग पे रखो, उसके बावजूद भी हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। तो अब इस प्रॉब्लम को हम कैसे पता लगा सकते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे हो रही है? तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। तो यहाँ से मैं इसको खोल रहा हूँ इस तरीके से। ये देखिए यहाँ से ये खुल जाती है टॉर्च हमारी। यहाँ से मैंने इसको खोल दिया। तो यहाँ पे जब भी आपके किसी भी टॉर्च के अंदर इस टाइप की प्रॉब्लम आए कि भाई जब चार्जिंग पे तो आपकी टॉर्च काम कर रही है और बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपकी टॉर्च के अंदर जो चार्जिंग सर्किट है क्या वो बैटरी चार्जिंग के लिए वोल्टेज निकाल रहा है कि नहीं निकाल रहा। तो जैसे कि इस टॉर्च के अंदर क्या है, ये हमारी एक बैटरी डली हुई है इसके अंदर, और इस बैटरी के अंदर देखिए ये वाला पॉइंट हमारा प्लस का है, ये पीछे वाला माइनस का है। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये हमारे बैटरी का प्लस का है, क्योंकि ये बैटरी इसके साथ ऐसे टच हो जाती है और ये जो पूरी बॉडी है ये मेटल की है, तो इसको जब हम इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं तो ये इसके थ्रू पीछे आ जाती है सप्लाई, ठीक है, ये माइनस वाली। और ये पीछे की तरफ आप देखोगे ये स्प्रिंग लगा हुआ है, ये स्प्रिंग तो माइनस वाली सप्लाई स्प्रिंग पे आती है और स्प्रिंग के थ्रू ये इसके साथ टच हो जाती है। तो इस तरीके से कुछ ये काम करती है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ये चीज़ कंफर्म कर लेनी है यहाँ पे चार्जिंग पिन लगा के कि भाई ये जो हमारा इसका चार्जिंग सर्किट है बैटरी के लिए सप्लाई निकाल रहा है चार्जिंग के लिए कि नहीं निकाल रहा। तो इसका चेक करने का सबसे आसान तरीका क्या है, आप इस तरीके से चार्जिंग पिन को लगाओगे, ये इस लाइट को मैं बंद कर देता हूँ, ये मैंने बंद कर दिया। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा प्लस का है और ये जो ऊपर वाली आपको कट दिखाई दे रही है, चौड़ी दिखाई दे रही है, ये हमारी माइनस की है। तो यहाँ पे हम वोल्टेज को चेक करेंगे। अब वोल्टेज को चेक करने के लिए आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हो, अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप इस तरीके की छोटी एलईडी से भी चेक कर सकते हो। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, इस टाइप की जो एलईडी होती है इसके अंदर भी हमारा प्लस माइनस होता है। तो इस एलईडी के अंदर देखिए ये जो बड़ी वाली लेग है ये हमारी प्लस की है और जो छोटी वाली लेग है ये माइनस की है। तो देखिए हम सिंपली इसी तरीके से इसको टच करके देखेंगे कि अगर यहाँ पे सप्लाई आ रही होगी तो हम समझ जाएंगे कि इसका चार्जिंग सर्किट ओके है और ये एलईडी हमारी काम करेगी। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे प्लस का है और ये माइनस का है। तो इस तरीके से जब मैं टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो कि हमारी एलईडी यहाँ पे काम कर रही है। इसका मतलब ये है कि इस टॉर्च के चार्जिंग सर्किट में तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये बैटरी चार्जिंग के लिए यहाँ पे वोल्टेज निकाल रहा है। अगर यहाँ पे वोल्टेज आपको ना मिलती तो फिर हमें इसके चार्जिंग सर्किट को खोल के चेक करना पड़ता। फिलहाल इसका चार्जिंग सर्किट ओके है तो इसको हम यहीं पर रखेंगे। अब बात करते हैं इसकी बैटरी की, क्योंकि इसके अलावा तो इसके अंदर कुछ होता नहीं है, चार्जिंग सर्किट है जो कि ओके है, उसके बाद इसकी बैटरी है। तो यहाँ पे क्या है कि जिस भी कस्टमर की ये टॉर्च थी तो उन्होंने बताया था कि एक बार ना ये टॉर्च गिर गई थी और गिरने के बाद से इसके अंदर ये प्रॉब्लम आई है। तो यहाँ पे अब क्या है कि जब मैं इस बैटरी को ऐसे हिला रहा हूँ ना हल्के हल्के, तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर कुछ बज रहा है, बजने की आवाज़ सी आ रही है। ये देखिए इस तरीके से मैं ठोक रहा हूँ तो आपको हल्की हल्की आवाज़ सुनाई दे रही होगी। तो ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर दो भाग में कोई चीज़ टूट गई है या निकल गई है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इस बैटरी की वोल्टेज को चेक करना है मल्टीमीटर से, क्योंकि कई बार क्या होता है कि इस बैटरी की वोल्टेज कुछ ज़्यादा डाउन हो जाती है, जिसकी वजह से अगर किसी भी बैटरी की वोल्टेज ज़्यादा डाउन हो जाती है तो वो नॉर्मली इसके अंदर जो सप्लाई आती है उस सप्लाई से ये बैटरी चार्ज नहीं होती। तो इस चीज़ को हम कंफर्म करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को हम डीसी 20 वोल्टेज पे सेट करेंगे। ठीक है, ये मैंने सेट कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम वोल्टेज को चेक कर रहे हैं इस तरीके से, देखते हैं यहाँ पे वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही। तो आप देख सकते हो कि ये बैटरी बिल्कुल ही डेड है, क्योंकि मल्टीमीटर की स्क्रीन पे आपको जीरो जीरो शो कर रहा है। तो इसके अंदर एक भी वोल्टेज यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये जो बैटरी है ये पूरे तरीके से ख़राब हो चुकी है। अगर इस बैटरी के अंदर कुछ जान होती तो यहाँ पे 1.2 या 1.3 ऐसे कुछ वोल्टेज थोड़ी बहुत ज़रूर दिखाता, लेकिन यहाँ पे हल्की फुल्की भी वोल्टेज नहीं शो कर रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर भाई इसको खोल के देखेंगे कि क्या बज रहा है इसके अंदर, क्योंकि मेरे को आवाज़ आ रही है इसके अंदर कुछ बजने की। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसके ऊपर की जो ये प्लास्टिक है इसको मैं कट करूँगा, जो इसका रैपर है इसको हम कट करके देखेंगे। और आज आप भी देख लो कि इस टाइप की जो saudi torch होती है इसकी बैटरी के अंदर क्या होता है। तो इस चीज़ को भी आप देख लो। यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसके अंदर किस टाइप की बैटरी, ये देख लो आप कैसे होता है सारा सिस्टम। तो यहाँ पे मैं इसको कट कर रहा हूँ इस तरीके से, ये देखिए यहाँ पे मैं इसके रैपर को उतार रहा हूँ और इसके अंदर कुछ प्लास्टिक टाइप से हमें कुछ दिखाई भी दे रहा है। इसको हम खोल के पूरा देखेंगे, आज इसका पोस्टमार्टम करेंगे saudi torch की battery का। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको उतार रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसके पूरे रैपर को उतार दिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, इसको आगे की तरफ से खोलेंगे या फिर पीछे से खोल सकते हैं, दोनों तरफ से देखते हैं। तो हम इसको सिंपली पीछे की तरफ से खोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको खोल दिया। तो इसको हम आगे से भी इस तरीके से हटा देते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको हटा दिया और इसको हम पीछे से प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई इस टॉर्च के अंदर जो बैटरी यूज करी गई है वही लिथियम आयन बैटरी यूज करी गई है। फ़र्क इतना है कि इसको इस प्लास्टिक के अंदर डाल के ऐसे बैटरी बनाई गई है ताकि ये मोटी सी दिखाई दे, लेकिन इसके अंदर जो एक्चुअल में बैटरी है वो हमारी सेल वाली बैटरी है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार दोबारा से वोल्टेज चेक करेंगे कि अब इसके अंदर कितनी वोल्टेज शो कर रहा है। इसको हम इस तरीके से दोबारा से चेक करेंगे। ये मेरा मल्टीमीटर है, इसको हम दोबारा से चेक करते हैं। इसके वाले पॉइंट पे रख के ये मैंने इसके रखा और इसको रखा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 2.9 के आसपास वोल्टेज हमें शो कर रहा है, जबकि हमने पहले जब इसे चेक करा था तो यहाँ पे हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रही थी। इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर ये है कि देखिए ये वाली तो वायर हमारी सही से जुड़ी हुई है, जो इसके माइनस वाली ये वायर की पत्ती थी ये कहीं ना कहीं टूट गई थी गिरने की वजह से, जिसके साथ इसका इस पत्ती से कनेक्शन कट गया था, जिसकी वजह से हमें कोई भी वोल्टेज शो नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे भाई इसकी जो बैटरी है वो ओके है।
तो हम इसे दोबारा से यूज कर सकते हैं, हमें बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, इसको दोबारा से उसी तरीके से होल के अंदर फिट कर देंगे। जैसे ये फिट था ना, उसी तरीके से हमें फिट कर देना है। और उसके बाद देखिए मैं आपको बताता हूँ क्या करना है आपको। बिल्कुल यार आसान सी बात थी। इस तरीके से आप अपने किसी भी saudi torch की battery को repair कर सकते हो अगर उसके अंदर इस टाइप की बैटरी डली हुई है तो। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाल दिया, इसको हम उसी तरीके से फिट कर लेंगे जैसे ये फिट था, ये मैंने फिट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे ये चीज़ थी, ठीक है। तो इसका क्या होता है कि कई बार यहाँ से जैसे ये गिर गई थी तो उसके बाद ये पत्ती यहाँ से अलग हो गया था इसका कनेक्शन, क्योंकि प्लस वाला तो जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, एक पतली सी वायर लेनी है और पतली सी वायर से हमें इन दोनों को जोड़ देना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसको पतली वायर से सोल्डरिंग कर देता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे पतली सी वायर से इसको जोड़ दिया आपस में। अब इसके साथ में ये चीज़ कनेक्ट होगी हमारी बैटरी के साथ में। आपको ये ध्यान रखना है कि आपको मोटी वायर यहाँ पे यूज नहीं करनी, नहीं तो फिर पैकिंग में दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे हमने ये काम कर लिया। अब उसके बाद हमें ऐसे ग्लू लेनी है, आप कोई भी ग्लू ले सकते हो अच्छी वाली, और इसको ना साइड से इस तरीके से दोबारा से पैक कर देना है ताकि ये हमारे निकले ना। तो इस तरीके से हमें कर लेना है। तो एक बार मैं ना इसको अच्छे से चिपका लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड ग्लू से अच्छे तरीके से इसको दोबारा से उसी तरीके से चिपका दिया है। तो यहाँ पे हमारी बैटरी दोबारा से रिपेयर हो चुकी है। एक बार देखिए हम दोबारा से वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से वोल्टेज को चेक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2.9 के आसपास वोल्टेज यहाँ पे आ रही है। तो यहाँ पे हमारी बैटरी रिपेयर हो चुकी है। अब इस बैटरी को आप ऐसे भी यूज कर सकते हो, या फिर देखिए मैं इसको थोड़ा सा और अच्छा दिखाई दे तो यहाँ पे ना काली टेप को चढ़ा देता हूँ ताकि ये बैटरी हमारी पुरानी बैटरी की तरह ही दिखाई दे जैसे कि इसके अंदर थी। तो एक बार मैं पूरे में अच्छे से टेप को चिपका लेता हूँ, उसके बाद फिर हम इस टॉर्च के अंदर इसको लगा के देखेंगे कि हमारी लाइट जलती है कि नहीं जलती। देखिए इस बैटरी के अंदर मैंने टेप को बिल्कुल बढ़िया तरीके से लगा लिया है। तो अब ये बैटरी हमारी पुरानी बैटरी की तरह ही दिखाई दे रही है। अब हम क्या करते हैं, इसको दोबारा से फिट करके देख लेते हैं कि भाई ये टॉर्च हमारी अब काम करेगी कि नहीं करेगी, क्योंकि इसकी बैटरी को तो हमने रिपेयर कर लिया है, इसके अंदर कुछ भी नहीं था, सिर्फ हमारी एक वायर माइनस की साइड से निकल गई थी। तो इसको मैं दोबारा से टाइट कर लेता हूँ इस तरीके से। ये मैंने इसको बिल्कुल बढ़िया तरीके से टाइट कर लिया है। तो अब देखिए हम इस बटन को दबा के देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब यहाँ पे हमारी लाइट बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है, जो कि अभी तक हमारी इस बैटरी से लाइट नहीं काम कर रही थी। तो यहाँ पे हमारी जो बैटरी है वो अच्छे तरीके से रिपेयर हो चुकी है। तो इसी तरीके से जब भी आपके किसी टॉर्च के अंदर प्रॉब्लम आए तो आप भी अपनी बैटरी को रिपेयर कर सकते हो और उसे यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।